हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं Balla Papdi Chaat. तो आप लोग जैसे देख सकते हो कितनी टेस्टी लग रही है देखने में एंड खाने में उससे भी डबल टेस्टी है एंड आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. So guys, जैसे कि ये उड़द दाल मैंने रात को भिगो दी थी, तो आपको ये रात को ओवरनाइट तक भिगो के रख देनी है। एंड यहाँ पे मैंने दो कटोरी यूज़ की थी। इसके बाद आपको ग्राइंडर में डाल के इसको मिक्स कर लेना है एंड इस तरह से बिल्कुल इसका पतला पेस्ट रेडी कर लेना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो उसकी कंसिस्टेंसी, आपको इतना ही पानी डालना है एंड पानी का आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा क्योंकि ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए एंड ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए। तो बिल्कुल कंसिस्टेंसी इसकी बिल्कुल ठीक होनी चाहिए एंड आपको इसको अच्छे से फेंटना है। जैसे आप लोग देख सकते हो इस तरह से ही आपको फेंटना है। इसके बाद आपको ऐड करना है बेकिंग पाउडर। तो यहाँ पे मैंने half tablespoon baking powder को ऐड किया है एंड इसके बाद मैं फिर से इसको इस तरह से फेंट दूंगी। आपको एक ही डायरेक्शन में इसको फेंटना है, जिसमें जो हवा भरती है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, उससे आपके भल्ले बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसके बाद इसमें एक टेबल स्पून इसमें सॉल्ट को ऐड किया है। सॉल्ट ऐड करने से इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आपको उसके बाद इसको अच्छे से फेंट देना है एंड फेंटने का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। जितना आप ज़्यादा फेंटेंगे एंड जितना अच्छे से फेंटेंगे उतनी ही अच्छे आपकी चाट बनेगी। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज़ीरा डाल दिया है, ज़ीरा से थोड़ा टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है भल्लों में। तो उसके बाद मैंने इस तरह से स्पून से अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसी तरीके से आपको भी मिक्स कर देना है एंड आपको फेंटना बहुत ही अच्छे से है। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, आपको कंसिस्टेंसी का ध्यान रखना है जिससे कि आपके भल्ले एकदम परफेक्ट बनेंगे। इसके बाद आपको एक बाउल लेना है बड़ा सा, उसमें आपको दही ऐड करना है। यहाँ पे मैंने दो कटोरी दही को इसमें ऐड कर लिया है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे मैंने एक कटोरी पहले ले लिया था, उसके बाद मैंने दूसरा कटोरी ले लिया है। इस तरह से आपको दो कटोरी इसमें दही ऐड करना है। उसके बाद आपको इसको अच्छे से चला लेना है। इस तरह से आप चला लीजिए, एक अच्छा सा पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा। उसके बाद आपको इसमें ऐड कर देनी है शुगर। एंड शुगर ऐड करने के बाद आपको इसको चलाना नहीं है, बस हल्के से ही इसको घुमा देना है क्योंकि शुगर जो है वो पानी छोड़ेगी, तो इसलिए आपको ज़्यादा चलाना नहीं है। यहाँ पे मैंने फाइव टेबल स्पून शुगर को ऐड किया है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे मैंने दो कटोरी दही में फाइव टेबल स्पून शुगर को ऐड किया है। एंड जो भल्ले पापड़ी होती है उसका दही हमेशा मीठा होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे शुगर ऐड की है। तो इसके बाद अब मैं यहाँ पे बनाऊंगी भल्ले। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी लिया है जिससे मैं भल्ले बनाऊंगी, तो जो मेरे हाथ में जो दाल है वो चिपकेगी नहीं। तो यहाँ पे मैंने इस क्वांटिटी में इस दाल को ले लिया है। अब मैं इसके बीच में थोड़ी सी किशमिश फिल कर दूँगी इस तरह से एंड इसको इस तरह से पूरा कवर कर दूंगी। एंड इस तरह से कवर करने के बाद आपको इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। एंड यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गर्म होने रख दिया था एंड मीडियम फ्लेम पे ही आपको कढ़ाई को रखना है जिससे कि जो आपके भल्ले हैं वो अच्छे से सिक जाएं। एंड अगर आप फुल फ्लेम कर दोगे तो वो ऊपर ऊपर से सिक जाएंगे एंड अंदर से कच्चे रह जाएंगे, इसलिए आपको मीडियम फ्लेम पे ही इसको सेकना है। तो इस तरह से मैंने इनको डाल दिया है एंड ये अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। आपको चलाते रहना है बीच बीच में।
एंड अच्छे से मीडियम फ्लेम पे आपको इनको अच्छे से सेक लेना है। एंड गाइस, भल्ले बनाते समय सिर्फ दो चीज़ों के बहुत ही ध्यान रखना होता है कि आपकी जो कंसिस्टेंसी है दाल की वो बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, जिससे कि आप जो भी शेप देना चाहो भल्लों को वो आप दे सको, इतनी कंसिस्टेंसी गाढ़ी होनी चाहिए। एंड जो आपका जो फेंटना होता है उसका बहुत ध्यान रखिए, जितना आप फेंटोगे उतने अच्छे एंड उतने सॉफ्ट आपके भल्ले रेडी होंगे। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है एंड आपके भल्ले एकदम परफेक्ट बन के रेडी होंगे। तो आप लोग देख सकते हो कितने अच्छे एकदम फूले फूले भल्ले रेडी हो गए हैं यहाँ पे। एंड ये बिल्कुल गरम गरम है इस टाइम। एंड यहाँ पे मैंने टिश्यू पेपर में निकाल दिए हैं जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल जो भी हो वो इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। एंड आप लोग सॉफ्टनेस देख सकते हो कितने सॉफ्ट बन के रेडी हुए हैं। एंड ये खाने में सुपर टेस्टी थे, तो आप लोग ये वाली रेसिपी ट्राई कीजिएगा। एंड इस लॉकडाउन में टेस्टी टेस्टी Balla Papdi chaat आप लोग घर पे बना के खा सकते हो। फ्राई करने के बाद आपको भल्लों को एक गर्म पानी में इस तरह से डाल देना है। बड़ा सा बर्तन ले लीजिए, उसमें आपको इनको अच्छे से डिप कर देना है एंड आपको अच्छे से दबा देना है, जिससे अच्छे से भल्ले एकदम डूब जाएं उसमें। जो भी इससे क्या होता है, इससे जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है भल्लों का वो सारा निकल जाता है एंड आपके भल्ले सॉफ्ट हो जाते हैं। एंड आपको एक बड़े से बर्तन में दोबारा से पानी गर्म करना है, उसमें आपको एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच नमक को इस तरह से मिक्स कर देना है। जो भल्ले हमने पहले पानी में डुबोए थे आपको वही भल्ले इस पानी में दोबारा से डुबो देने हैं। एंड इससे जो है वो पानी में ज़ीरे और नमक का एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है भल्लों में, तो आपको इसमें डुबो देना है। अब मैं यहाँ पर रेडी कर रही हूँ भल्लों का मसाला। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून ज़ीरा लिया है, एक टेबल स्पून अजवाइन ली है। उसके बाद आपको अच्छे से इसको भून लेना है एक तवे पे। एंड जब तक ये हल्का सा ब्राउनिश कलर में ना आ जाए आपको अच्छे से भूनते रहना है। एंड जब ये भुन जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको गैस फ्लेम ऑफ कर देनी है। एंड आप लोग देख सकते हो कि ये भुन के रेडी हो गया है। अब उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर को ऐड कर दिया है एक चम्मच। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच काला नमक। तो यहाँ पे मैंने काला नमक ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं आधी चम्मच इसमें काली मिर्च को ऐड करूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं एक चम्मच इसमें चाट मसाला ऐड करूँगी। ये ऐड करने के बाद आपको इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। एंड ये हमारा भल्ले का मसाला रेडी है। बस आपको इसको अच्छे से एक बेलन की हेल्प से इसको अच्छे से इस तरह से कर लेना है। मेरी मम्मी हमेशा इसी तरह से ज़ीरे को पीसती हैं, तो यहाँ पे मैंने यही ट्रिक यूज़ की है। आप लोग ग्राइंडर का भी यूज़ कर सकते हो, बट इससे बहुत ही आसानी से अच्छे से पिस जाता है। तो यहाँ पे मैंने ये मसाले को अच्छे से पीस लिया है एंड मेरा ये भल्ला का मसाला रेडी हो गया है। तो आप लोग इस तरह से भल्ले का मसाला रेडी कर सकते हो, ये बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। तो अब हम लोग रेडी करेंगे Balla Papdi chaat. जो भल्ले हमने इस तरह से पानी में डुबोए थे, उसके बाद आपको निकाल के इसका सारा पानी इस तरह से निकाल देना है। उसके बाद आपको सबसे पहले पापड़ी इस तरह से लगा देनी है। एंड पापड़ी की रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ पहले की वीडियो में, तो आप लोग को उसी तरह से पापड़ी रेडी करनी है। एंड छोटी छोटी पापड़ी आप लोग रेडी कर लीजिए। उसके बाद आपको इस तरह से भल्ले इसके ऊपर इस तरह से डाल देने हैं। एंड यहाँ पे मैंने चार भल्लों का यूज़ किया है। आप लोग जिस हिसाब से आप क्वांटिटी देख सकते हो, आपको अपने हिसाब से बना सकते हो। यहाँ पे मैंने चार भल्ले का एक प्लेट में यूज़ किया है। एंड यहाँ पे मैं थोड़ी सी पापड़ी लूँगी, इसके ऊपर से इस तरह से डाल दूँगी। एंड ये मेरी फेवरेट है, बहुत ही पसंद है मुझे। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल दूँगी दही, जैसे कि आप लोग देख सकते हो जो मीठा दही हम लोगों ने रेडी किया था वही दही आपको यहाँ पे यूज़ करना है। तो वही दही यहाँ पे मैं डाल दूँगी, अच्छे से कवर करके डाल दूँगी। एंड यहाँ पे मैंने दही डाल दिया है, मीठा मीठा दही। उसके बाद आपको इसके ऊपर डालना है हरी चटनी। तो हमारे घर में जो हरी चटनी बनती है वही मैंने यहाँ पे यूज़ की है। तो यहाँ पे मैंने हरी चटनी डाल दिया टू टेबल स्पून। उसके बाद मैं यहाँ पे लाल चटनी यूज़ कर रही हूँ, तो आपको एक बड़ी चम्मच इसमें लाल चटनी डालनी है। यहाँ पे मैंने इमली की चटनी यूज़ की है, बहुत ही टेस्टी होती है खाने में, मेरी मम्मी बनाती हैं। एंड यहाँ पे मैंने डाल दिया है भल्ला मसाला जो हम लोगों ने रेडी किया था। उसके बाद आपको थोड़े से सेब डाल देने हैं ऊपर से। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़े से अनार के दाने इस पे ऊपर से डाल दिए हैं। एंड ये हमारी Balla Papdi chaat रेडी हो गई है। एंड गाइज आप लोग देख सकते हो कि देखने में कितनी टेस्टी लग रही है एंड खाने में भी सुपर यमी थी। तो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा ये Balla Papdi chaat अपने घर में। एंड जो भल्ले बन के रेडी हुए थे वो super soft and super tasty थे, तो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये आज की रेसिपी कैसी लगी। सो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें एंड शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, stay home, stay safe.